VT Bulletin sponsored by Uttam Singh Academy, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया हाजिर हैं आज की बुलेटिन की खबरों के साथ। पहली खबर की बात करते हैं। महाशिवरात्रि के अवसर पर आज रीवा में भोले बाबा की बारात बहुत ही धूमधाम से निकाली गई। बड़ी धूमधाम से डीजे गाजे बाजे की धुन पर भोले बाबा की बारात निकली। रीवा शहर के बैजू धर्मशाला से निकली। नगर भ्रमण कर भारत ये बारात माता मंदिर पचमटा तक पहुंची और इस दौरान शिव पार्वती की संजीव झांकी भी निकाली गई। इसमें महिला और पुरुष नाचते हुए भी नजर आए। यह बारात शिल्पी प्लाजा से निकलते हुए पूरे शहर शहर में भ्रमण करते हुए 108 स्थानों पर प्रसाद का वितरण करते हुए शिव बारात निकाली गई। बता दें, पिछले दो वर्षों से कोरोना वायरस के कारण यह आयोजन नहीं हो पा रहा था और प्रशासन ने कोविड गाइडलाइन को देखते हुए कार्यक्रम पर रोक लगा दी। रीवा जिले में आज अंकुर अभियान की शुरुआत की गई, जिसमें जिले भर में पौधारोपण कार्यक्रम किया गया। यह अभियान 1 मार्च से 5 मार्च तक चलेगा। बता दें, शासकीय संस्थान और एनजीओ के नेतृत्व में अंकुर अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें जिले भर में पौधारोपण किया जाएगा। इस कार्यक्रम में आज कलेक्टर मनोज पुष्प भी उपस्थित रहे, जिन्होंने विभागों को कई जिम्मेदारियां भी सौंपी। रीवा जिले के पनवार थाना क्षेत्र में हुई हत्या का आज पुलिस ने खुलासा कर दिया है। बता दें कि हत्या की वजह मृतक की पत्नी से आरोपी के अवैध संबंध को बताया जा रहा है। संपत्ति के लालच में यह हत्या हुई है। पुलिस ने दो आरोपियों को मामले में गिरफ्तार किया है, जिसमें घटना का फरियादी भी शामिल है। आरोपी ने संपत्ति के लालच में पूरी घटना को अंजाम दिया। मृतक की हत्या गला घोंटकर की गई है। घटना के बाद आरोपी ने पुलिस को सूचना दी और फिर फोर व्हीलर वाहन में सवार होकर आए आरोपियों के द्वारा हत्या करने की जानकारी पुलिस को दी, जिसके आधार पर पुलिस ने प्रकरण पंजीबद्ध कर लिया। जांच शुरू की, जिसमें सच सामने आया। पुलिस ने मृतक के साढ़ू से सख्ती से पूछताछ की तो हत्या की घटना को अंजाम देना आरोपी ने स्वीकार कर लिया। फिलहाल पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। रीवा जिले के वार्ड नंबर 41 में पोलिंग क्रमांक 216 और 17 217 में आज घर चलो घर घर चलो अभियान चलाया गया, जिसका नेतृत्व कांग्रेस नेता रामकीर्ति शर्मा द्वारा किया गया। इस अभियान में आम नागरिकों व महिलाओं से कांग्रेस नेता ने बात की और वार्ड की समस्याओं को सुना। साथ ही वार्ड वासियों ने सदस्यता भी ली। इस दौरान वार्ड में सदस्यता अभियान भी चलाया गया। कांग्रेस के नए सदस्य बने। जनसंवाद के दौरान लोगों ने भाजपा सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि वार्ड के अंदर साफ सफाई की व्यवस्था में भेदभाव किया जाता है। रसूखदार लोगों की गलियों में सफाई होती है, जबकि वार्डवासियों की जो गलियाँ हैं उनमें गंदगी की सफाई खुद वार्डवासियों को करनी पड़ती है। मूलभूत सुविधाएं वार्ड में नहीं रहती। इसके अलावा वार्डवासियों ने मीठे पानी की पाइपलाइन नहीं होना भी बताया। इस अभियान के तहत कांग्रेस नेता ने वार्डवासियों की समस्याएं सुनी और कांग्रेस की सदस्यता भी दिलाई। बात करते हैं bulletin की आखिरी खबर की, जहां महाशिवरात्रि के दिन सभी शिवालयों में भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की पूजा की जाती है, पर कुछ जगहों में आज भी पुरानी परंपरा को बरकरार रखा गया है। ऐसा ही एक नज़ारा शहडोल संभाग के जिला उमरिया के ग्राम अखडार में देखने को मिला, जहां लगभग 50 वर्षों से अद्भुत भोलेनाथ की बारात निकाली जाती है। इस मंदिर का निर्माण आज से लगभग पैंसठ वर्ष पूर्व हुआ था, जिसमें अंबिका प्रसाद ब्रह्म भट्ट के द्वारा मां पार्वती की अद्भुत मूर्ति की स्थापना कराई गई थी। संभाग के जिला उमरिया के ग्राम अखडार में हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी ब्रह्मभट्ट परिवार के द्वारा भोलेनाथ की बारात निकाली गई, जिसमें भूत पिशाच व कई गण मौजूद रहे। इस बारात को देखने के लिए जिले के कोने कोने से भक्तों की भीड़ दिखी। सैकड़ों की संख्या में भक्त मौजूद रहे। शंकर भगवान की बारात के बाद मां पार्वती का पांव पखरी व अन्य कार्यक्रम किए जाते हैं। इसके साथ साथ आए हुए बारातियों का भव्य स्वागत किया जाता है। विशाल भंडारे का भी आयोजन होता है। रात्रिकालीन भजन कीर्तन के साथ महाशिवरात्रि का समापन किया जाता है। शहडोल से पंकज राव की रिपोर्ट। विंध्य की तमाम खबरें लेकर कल फिर हाजिर होंगे। बने रहिए Vindhya Times के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।